हलो नमस्कार साथियो आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल गुरू कुलम कोचिंग इंस्टिट्यूट में और आज हम बात करेंगे कुछे कैसे महतोपुन MC की उसके उपर जो की पेपरों में आमतोर पर पूछे जाते हैं और अगर आप किसी भी तरह के competitive exam की त्यारी कर रही है तो आप हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ इसाथ इसमें हम फुल एनालीसिज के साथ previous year question paper को डिसकस करने की भी आपको कोशिच करेंगे पहला question है आज का कि पांच नदियों की भूमी की से कहा जाता है किस राजियों को पांच नदियों की भूमी के तौर पे जाना जाता है तो आपके पास option है पंजाब हरियाना उतरपरदेश जारखंड देखिए दोस्तों पांच नदियों के तौर पंजाब को जाना जाता है और पंजाब में जो पांच नदिया बैती है वो रहेगी आपकी वैयास, चिनाव, जेलम, रावी, सतलूज ये पांच नदिया यहां पे पंजाब में बैती है और साथी साथ पंजाब को भारत का अन्भंडार क्या कहा जाता है अन्भंडार के तौर पे भी जाना जाता है और भारत की रोटी का कटोरा या रोटी की कटोरी के तौर पे भी पंजाब को ही जाना जाता है तो इस तरह से हमने यहां पे तीन MCQ सॉल्ब कर दिये पहला अगर इसमें आपको पांच नदियों के तौर पे कोशन पूछा जाए तो भी पंजाब अंसर आएगा और दूसरा अगर आपसे पूछा जाए कि अन्भंडार के तौर पे भारत का कौन सा राजयो प्रसिद है तो भी पंजाब आएगा और अगर कहें आपको कि रोटी की कटोरी किस राजय को कहा जाता है तो उसका अंसर भी पंजाब होगा तो इस तरह से ये question आपका solve हो जाता है Question number 2 है इन मैंसे कौन एक संचलेशित फाइवर है यानि कि synthetic फाइवर के तौर पे इन मैंसे किसको जाना जाता है कपास, रियान, रेशम या जूट पांच option वैसे आपका जो सही उत्तर है वो है रियान प्राक्रितिक रेशों के स्थान पर प्रियोग होने वाले Natural जो हमारे पास फाइवर्ज है उसके स्थान पर जब हम man-made material को यूज़ करते है उसको हम क्या कहते है जैसे की हमारे पास इसके एक्जामपल रहेगे रियान, टेरिलिन, टेरिन या डेकरॉन आदिस के कुछ एक एक्जामपल है जो की मानव निर्वित रेशे है यानि की उसको हम synthetic fiber भी कहते है और इनका उप्योग मुख्यत और प्राकृतिक रेशो जैसे उन और रेशम के स्थान पर होता है इसके साथ question number 3 है कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उत्सरजित करता है कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उत्सरजित करता है तो option चंद्रमा, वरून, भेस्तपती या शनी तो इसका सही उतर रहेगा वरून वरून यानि की English में इसको Neptune कहते है सौर मंडल का आठवा ग्रह है और अकार के अधार पर यह चौता सबसे बड़ा ग्रह है हमारे सौर मंडल का है question number 4 है भरत नाटियम किस राजियों का प्रसिद लोक निरित्यों है option गुजरात, असम, उतरपरदेश, तामिल नाडू देखिए, जो भरत नाटियम है वो सबसे प्राचीन निरित्यों माना जाता है सबसे प्राचीन निरित्यों माना जाता है और इस निरित्यों को तामिल नाडू में कहां पे, जो सही उतर है, इसका वो तामिल नाडू है तामिल नाडू में देव दास्यों द्वारा विक्सित क्या प्रसालित क्या गया था लेकिन पहले क्या ये देव दास्यों के द्वारा प्रचलन में होने के कारण उसको उतनी ज़्यादा प्रसिद्धी नहीं मिली लेकिन बाद में बीश्वी स्थावदी में इसको काफी ज़्यादा प्रतिवर्ष विश्व टेलिविजन दिवस कब मनाया जाता है प्रतिवर्ष जो विश्व टेलिविजन दिवस है टीवी डे वो 21 नुवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है और 21 वर्ष 1996 से हर साल 21 नुवंबर को टीवी दिवस मनाया जाता है यानि कि टेलिविजन दिवस के तौर पे मनाया जाता है जिसकी घोशना स्योक्तराष्ट महासभा में कहां पे UN की जो महासभा है होती है उसमें क्या गया था और 21 नुमबर को जो 2021 का 21 नुमबर है उस दिन 26 वा विश्व टेलिविजन दिवस मनाया गया और इसके बाद जो नेस्ट कोशन है अंतराष्टिय योग दिवस का मनाया जाता है इसका सही उतर रहेगा 21 जून को अंतराष्टिय योग दिवस मनाया जाता है और 21 जून को इसलिए इस योग दिवस को मनाया जाता है क्योंकि 21 जून होता है 21 जून सबसे लंबा दिन होता है और ऐसी भी इसमें मानेता प्रचलित की गई है कि दिरगायों के लिए या लंबी उमर के लिए योग बहुत ज्यादा जरूरी है इसलिए योग दिवास को मना जाने का फस्ताव सबसे पहले भारत के प्रधान मंतरी शिरी नरेंदर मोदी जी ने 27 सेप्टेंबर 2014 को स्युक्त राश्ट मासवा के अपने संबोधन में किया था उसके बाद क्वेशन नमबर साथ है किस संशोधन के द्वारा लोगसभा की सीटों को 525 से बढ़ा कर 545 कर दिया गया था तो इसका सही उतर रहेगा कतिस्वा समयधानिक संशोधन के द्वारा जो समयधान की सीटे थी लोगसभा की सीटे पांसव पची से बढ़ा कर 545 कर दी गई और ये इसलिए की गई क्योंकि वर्ष उनिसो कतर में जनगर्णा में जनसंगे अवरिदी दर्ज की गई थी जिसके क कारण लोगसभा की सीटों को भी बढ़ा कर पांसव पची से 545 कर दिया गया था जो आज के आंतिम सवाल है प्रशन है वो है 27 जनवरी को पूरे विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है तो सही उन्तर जो इसका उतर रहेगा वो रहेगा अंतराश्ट्रिय प्रलय समा प्रण दिवस 27 जनवरी को पूरे विश्व भर में मना जाता है और यहो इसलिए मना जाता क्योंकि उस समय नाजिश आशन और उसके सहयोग्यों द्वारा 60 लाख यहुदियों को तथा यूरोप की दोथ यहुदी आबादी और लाकों अन्य लोगों की हत्या को यह याद द लाता है बहुत बड़ा नरसंहार हुआ था उस रिमेमरेंस से मैं 27 जनवरी को पूरे विश्व भर में अंतराश्टे पर लाए समारन दिवस के तौर पे मनाया जाता है तो दोस्तों अमीद करते हैं कि आपको हमारी इस वीडियो से काफी सहयोग मिलेगा आपने पेपर की त थैंक यू तो वाच इस वीडियो